नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? कल एक हवा सी उड़ रही थी कि इंडिया चाइना की ट्रूप्स के बीच में कुछ क्लैश सी हुई है, लेकिन आज ऑफिशियली पिछले अगर दो घंटे की न्यूज़ आप उठा के देखोगे तो लगातार पिछले दो तीन घंटों में जितने भी आप कह लीजिए मीडिया आउटलेट्स हैं वो एक ही न्यूज़ रिपोर्ट कर रहे हैं कि इंडिया और चाइना की ट्रूप्स के बीच में क्लैश हुआ है अरुणाचल प्रदेश के Tawang सेक्टर में, मतलब आप कह लीजिए ईस्टर्न सेक्टर में। अगर आप लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल की बात करो तो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल तीन सेक्टर्स में बटी हुई है, western sector, central sector, eastern sector. Western sector जो लद्दाख का इलाका है, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड का इलाका है, उसके साथ जो चाइना की बाउंड्री लगती है। सेंट्रल सेक्टर जो सिक्किम के साथ लगती है, और ईस्टर्न सेक्टर मतलब जो अरुणाचल प्रदेश के साथ लगती है। और ईस्टर्न सेक्टर में भी Tawang, Tawang अगर आप देखोगे दोस्तों तो अगर इस पर्टिकुलर इलाके को आप जूम इन करते हो तो जो भूटान के अंदर सक्तेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, उस सक्तेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के नॉर्थ में चाइना के बीच में, मतलब चाइना और भूटान के बीच में ये इलाका आता है Tawang का। ये पर्टिकुलर इलाका Tawang का इसलिए भी न्यूज में रहा है, अरुणाचल प्रदेश को सिक्स्थ शेड्यूल में जगह देने की भी डिमांड उठी है अरुणाचल प्रदेश के अंदर। आपको पता होना चाहिए six schedule of the constitution जिसमें आसाम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा आता है, यहाँ के ट्राइबल इलाकों को बहुत सारे कंसेशंस दिए गए हैं। कुछ उस प्रकार का ही स्टेटस पाने के लिए अरुणाचल प्रदेश के अंदर से भी डिमांड चली, तो वो एक इशू चल रहा है। उस इशू में कभी-कभी Tawang का नाम उठ के आ जाता है, बट यहाँ पे Tawang का नाम आया है इंडिया चाइना के बाइलेटरल कंटेक्स्ट के रिस्पेक्ट में। अच्छा, अब ऐसी बात नहीं है कि ओवरऑल इस प्रकार के ट्रांसग्रेशंस पहले नहीं हुए हैं। 2020 जब स्टैंड ऑफ शुरू हुआ था इंडिया चाइना के बीच में, जब हमारे 20 सोल्जर शहीद हुए थे, उससे पहले भी इस प्रकार के ट्रांसग्रेशंस होते थे, उसके बाद भी इस प्रकार के ट्रांसग्रेशंस हुए हैं। जैसे कि मैं आपको बताऊं, अक्टूबर 2021 के समय पे एक न्यूज निकल के आई कि Tawang में ही यांगसे के पास कुछ Chinese Soldiers को Indian Soldiers ने डिटेन कर लिया था। और मैं आपको बताऊं, देखिए क्या है कि 2020 से पहले डेकेड्स तक ये जो इलाका है ओवरऑल अरुणाचल प्रदेश का और ओवर लद्दाख की अगर आप बात करो तो वहां पे डिमार्केशन थोड़ा ज्यादा मुश्किल है। अरुणाचल प्रदेश में वैसे बाउंड्री सेट है, बट फिर भी ट्रांसग्रेशंस होते थे। अगर आप देखोगे तो जो वेस्टर्न सेक्टर है एलएसी का, और खासकर ये जो लद्दाख वाली एलएसी है, यहाँ पे ट्रांसग्रेशंस बहुत ज्यादा होते हैं। ईस्टर्न सेक्टर में ट्रांसग्रेशंस कंपेरेटिवली कम थे और पहले ट्रांसग्रेशंस उस लेवल पर रिपोर्ट नहीं होते थे और ट्रांसग्रेशंस उतने मेजर स्केल के थे भी नहीं। ट्रांसग्रेशन मतलब ओवरऑल एक Chinese Soldiers की टुकड़ी इंडियन इलाके के अंदर घुसाई, इसको आप कह सकते हो अभी के लिए ट्रांसग्रेशन। ओके, अब पहले क्या था कि जो पेट्रोलिंग टीम होती थी वो 40-50 सोल्जर्स की होती थी, थोड़ी बड़ी हो गई तो 70 80 100 सोल्जर्स की होगी। अभी रिपोर्ट ये निकल के आई है कि रिसेंटली जो स्कफल हुआ है उसमें 600 चाइनीज ट्रूप्स इंडियन साइड पे आ गए थे और इंडिया की तरफ से भी 2-3 आर्मी यूनिट्स थे, मतलब ठीक-ठाक क्वांटिटी में लगभग आप कह सकते हो। अभी देखिए कंफर्म रिपोर्ट है नहीं, इंडियन आर्मी की तरफ से स्टेटमेंट आया नहीं है। इंडियन आर्मी की तरफ से ये स्टेटमेंट आ गया कि 600 Chinese Soldiers थे, बट इंडियन आर्मी कितने सोल्जर्स थे ये नहीं पता है। अभी के लिए कंफर्म न्यूज ये निकल के आ रही है कि 20 इंडियन आर्मी के सोल्जर्स को चोटें आई हैं और उससे कहीं ज्यादा Chinese Soldiers को चोटें आई हैं।
तो अभी के लिए हमारे पास ऐसी कोई इंफॉर्मेशन नहीं जिसमें ये पता चल सके कि एग्जैक्टली इंडियन आर्मी के कितने सोल्जर्स वहां पे थे। दो तीन इंडियन आर्मी की यूनिट्स थी, आप कह सकते हो आराम से 500 से 600 इंडियन आर्मी के सोल्जर्स भी रहे होंगे। अब ये सब बातें थोड़ी सोचने वाली हैं कि एकदम से 600 Chinese Soldier से आ गए और एकदम से 600 इंडियन सोल्जर्स वहां पहुंच गए और स्कफल हो गया। 600 लोगों को इकट्ठा करने में भी समय लगता है। लेकिन आज की डेट में क्या है कि देखिए 2020 में इतना बड़ा स्टैंड ऑफ हो चुका है, ठीक है ना, लड़ाई हो चुकी है, ऑलमोस्ट 20 सोल्जर्स हमारे शहीद हुए, उनकी तरफ से भी बहुत लोग मरे थे। उसके साथ साथ इतनी जगहों पे डिसएंगेजमेंट की बात चल रही है, तो किसी भी सरकार के लिए, किसी भी लीडर के लिए ओवरऑल यहाँ पे ह्यूमिलिएशन गवारा नहीं है। जी जिनपिंग की कोविड कंट्रोल पॉलिसी को लेकर काफी क्रिटिसाइज किया जा, तो जी जिनपिंग कमजोर नजर नहीं आ सकते। इंडियन साइड पे जो बीजेपी की सरकार है, इसको कांग्रेस और बहुत सारी अपोजिशन पार्टीज जैसे ए I am I am के लीडर असदुद्दीन ओवैसी ने इस बात को लेकर सवाल पूछ दिया, तो बीजेपी पार्टी भी अपनी क्रेडिबिलिटी को क्रिटिसाइज नहीं कर सकती। तो जो सरकार है उसने भी सफिशिएंट डिप्लॉयमेंट्स कर रखे हैं एलएसी पे, ठीक ठाक क्वांटिटी में हमारे सोल्जर्स घूमते रहते हैं और सोल्जर्स को स्ट्रिक्ट निर्देश हैं, कोई भी आए हैंडल करो। पहले क्या हुआ करता था कि हाँ भाई Chinese Soldiers आए, एक दो दिन कैंप किया, वापस चले गए, रुके नहीं, तो भारतीय साइड भी ज़्यादा इसका इशू उठाती नहीं थी। लेकिन अब issue India China bilateral context में बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया है, तो कोई भी साइड अपनी क्रेडिबिलिटी खो नहीं सकती, अपने आप को कमज़ोर नहीं दिखा सकती। इसलिए यहाँ पे एक मेजर स्कफल हुआ है, माइनर इंजरीज आई हैं। अभी तक तो रिपोर्ट ये है कि 20 इंडियन सोल्जर्स को इंजरी आई है, एग्जैक्टली कितने इंडियन सोल्जर्स को इंजरी आई है ये पता नहीं है और पता चलने में समय भी लगेगा। चाइनीज वर्जन तो कभी आने वाला नहीं है कई सालों तक। तो क्या इस इवेंट से कोई मेजर फ्लेयर अप शुरू हो सकता है? देखिए इस बात के चांसेस बहुत कम है। जो ग्राउंड लेवल के कमांडर्स हैं उन्होंने मिलकर बातों को सॉर्ट आउट कर लिया है। जो भी टुकड़ियां यहाँ पे भिड़ रही हैं वो पीछे पीछे अपने पोस्ट की तरफ वापस लौट गई हैं। इस प्रकार के इंसिडेंसेस पहले भी हुए हैं, इस प्रकार के इंसिडेंसेस आगे भी होते रहेंगे, खासकर तब तक जब तक जो हमारा वेस्टर्न सेक्टर है लद्दाख का, वहां पे बाउंड्री पक्की नहीं होती। अरुणाचल प्रदेश में तो देखिए बाउंड्री पक्की है, वो अलग बात है कि चाइना अरुणाचल प्रदेश को अपना हिस्सा मानता है, कुछ हद तक भूटान को भी अपना हिस्सा मानता है, तो उनके मानने से वैसे कुछ नहीं होता। मेन ट्रांसग्रेशन वेस्टर्न सेक्टर के हैं। अरुणाचल प्रदेश में यहाँ पे आप कह लो लड़ाई हो गई है, थोड़ा सा सरप्राइजिंग हो सकता है। रीजन बीइंग कि यहाँ पे बाउंड्रीज वेल डिफाइंड है ईस्टर्न सेक्टर में। वेस्टर्न सेक्टर लद्दाख में चाइना कहीं पे भी घुसा आता है और बोलता है ये हमारा, ये हमारा, लेकिन ईस्टर्न सेक्टर में ये बोलना थोड़ा मुश्किल होता है। कुछ सोल्जर्स के हाथ पांव भी टूटे हैं, ये भी सुनने में आ रहा है। अब ओवरऑल कैजुअलिटीज कितनी है ये कुछ दिनों में क्लियर होगा। कई अपोजिशन की पॉलिटिकल पार्टीज इस समय पे रूलिंग पार्टी को क्रिटिसाइज करनी है कि आप इतना सॉफ्ट स्टांस क्यों ले रहे हो, आपने यहाँ पे क्या एक्शन लिया। तो देखिए कहीं से भी India का स्टांस सॉफ्ट नहीं है। जिस प्रकार से इंडियन सोल्जर्स ने रिस्पॉन्ड किया है और जितनी स्विफ्टनेस से इतनी तादाद में इंडियन सोल्जर्स रिस्पॉन्ड करने के लिए जगह पे पहुंच गए, चाइनीज को वापस लौटना पड़ा, तो एक एलेक्रिटी के साथ इंडियन फोर्सेस ने यहाँ पे रिस्पॉन्ड किया है। तो किसी भी प्रकार से भारत सरकार का यहाँ पे जो स्टांस था, जो रिस्पॉन्स था, इसको कमजोर तो नहीं कहा जा सकता। बाकी क्या अपडेट है, किस एग्जैक्ट सर्कमस्टांसेस के अंदर ये इवेंट हुआ है, इसके बारे में एक दो दिन में जो भी अपडेट आएगी definitely I will discuss with you.